शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान की गिरफ्तारी के बाद नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो पर आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने एक पार्टी विशेष के कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर क्रूज पर चल रही पार्टी पर रेड मारी है। अब ncb ने इस पर स्पष्टीकरण दिया है, जिसके बाद ncb का कहना है कि उनकी संस्था पर लगाए गए आरोप आधारहीन हैं और ये संस्था को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही ncb की तरफ से लिए गए कानूनी एक्शन की दिशा भूल करने का प्रयास कर रहे हैं। तो क्या कुछ है पूरी कहानी, देखिए इस रिपोर्ट में।
नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने मुंबई के क्रूज पर ड्रग्स पार्टी में छापेमारी को लेकर सफाई दी है। ncb का कहना है कि तट के पास क्रूज पर की गई छापेमारी के पीछे कोई राजनीतिक संबंध नहीं है। क्रूज पर छापे के दौरान सभी कानूनी प्रक्रियाओं का पालन किया गया और सारी कार्रवाई कानून के अनुसार थी। वहीं ncb के उप महानिदेशक ज्ञानेश्वर सिंह ने ये सफाई महाराष्ट्र सरकार के मंत्री नवाब मलिक के एक बयान के बाद दी है। वहीं ncb के उप निदेशक ज्ञानेश्वर सिंह ने कहा कि एजेंसी के खिलाफ लगाए गए आरोप निराधार हैं, यह आरोप बेमतलब प्रतीत होते हैं। उन्होंने दोहराया कि ncb की प्रक्रिया पेशेवर और कानूनी रूप से पारदर्शी रही है और ये ऐसे ही निष्पक्ष रूप से जारी रहेगी। आपको बता दें कि ncb के आला अधिकारी का बयान एनसीपी के बाद आया है। एनसीपी महाराष्ट्र में सत्तारूढ़ महाविकास अघाड़ी गठबंधन में शामिल है। जानकारी के मुताबिक एनसीपी के वरिष्ठ नेता और महाराष्ट्र सरकार के मंत्री नवाब मलिक ने आरोप लगाया था कि कॉर्डेलिया क्रूज जहाज पर कोई ड्रग्स जब्त नहीं की गई थी। ज्ञानेश्वर सिंह ने बताया कि एक गुप्त सूचना के आधार पर ncb मुंबई की टीम ने दो अक्टूबर को international cruise terminal Green Gate Mumbai और कॉर्डेलिया क्रूज जहाज पर छापा मारा था, जहां बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान सहित आठ लोगों को हिरासत में लिया गया, जिनमें विक्रांत छोकर, इशमीत सिंह चड्ढा, अरबाज ए मर्चेंट, आर्यन खान, मोहक जायसवाल, मुनमुन धमेचा और नुपुर सतीजा शामिल हैं। वहीं ncb का कहना है कि कॉर्डेलिया क्रूज पर नशीली दवाओं के भंडाफोड़ करने के बाद आगे की छानबीन के दौरान भी बरामदगी की गई थी। आरोपी मोहक जायसवाल से प्रारंभिक पूछताछ के आधार पर ncb मुंबई की एक टीम ने जोगेश्वरी इलाके में छापेमारी की और तीन अक्टूबर को अब्दुल कादिर शेख नाम के एक शख्स को एक्स्टेसी और मेफेड्रोन की व्यावसायिक मात्रा के साथ पकड़ा गया। बताया जा रहा है कि ncb ने इशमीत सिंह चड्ढा के इनपुट के आधार पर गोरेगांव में एक फॉलोअप ऑपरेशन भी शुरू किया, जिसके तहत ncb ने चार अक्टूबर को श्रेयस सुरेंद्र नाम के एक व्यक्ति को चरस के साथ पकड़ लिया। इसके अलावा आगे की कार्रवाई में ncb मुंबई ने मनीष राजगरिया को डिटेन किया, जिसे क्रूज पर मेहमान के तौर पर आमंत्रित किया गया था और उसके पास से हाइड्रोपोनिक वीड यानी मल्टी स्ट्रेन कैनबिस बरामद की गई। जिसके बाद ncb ने एक बयान में कहा कि ncb मुंबई की टीम ने एविन साहू को भी गिरफ्तार किया है, जो चार अक्टूबर को क्रूज कॉर्डेलिया में ड्रग्स कंज्यूम करने के लिए सवार हुआ था। इसके अलावा ncb ने गोपाल जी आनंद, समीर सहगल, मानव सिंघल और भास्कर अरोड़ा को भी गिरफ्तार किया है, जो एक इवेंट मैनेजमेंट कंपनी के लिए काम करते थे।